इस तरह की आज़ादी हमें नहीं चाहिए। फिर आप हमें india से वापस मिला दें।
अच्छा,
एग्जैक्टली india से वापस मिला दें तो शायद एटलीस्ट हम लोग तरक्की याफ्ता तो होंगे ना यार। आपके हुक्मरान आपको कह रहे हैं आज़ाद आज़ादी कर रहे हैं, आज़ादी ज़रूरी कोई नहीं है, इससे बेहतर india बहुत आगे है।
ठीक है, ठीक है। तब एक नारा था पाकिस्तान जिंदाबाद। आज सोशल मीडिया पे आपको भी नज़र आ रहा होगा, अक्सर हम पोस्ट देखते हैं कि पाकिस्तान से जिंदा बाग। आप इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगे, पाकिस्तान जिंदाबाद या जिंदाबाग?
देखिए जी, फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम आज़ाद हुए हैं, हमें बड़ा खुशी है कि हम आज़ाद हुए नाइनटीन फोर्टी सेवन में।
जी।
लेकिन अभी जो आप नारे की बात करें ज़िंदा भाग, बीइंग अ पाकिस्तानी भी अगर पेट्रोटिज़म की बात करें तो हम भागेंगे नहीं, लेकिन आप आज़ाद नहीं हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
आप कहें ना कि आप पाकिस्तान में रह रहे हैं और आप आज़ाद हैं, आज़ादी हमें नहीं है, हमें किसी चीज़ की आज़ादी नहीं है।
हाँ हाँ। ठीक है।
आप देखें कि आपके मुल्क के साथ जो हो रहा है, जिस तरह से महंगाई की शरह बढ़ रही है, जिस तरह से चोर चोर के नारे लग रहे हैं, ठीक है, और जिस तरह से आपका गरीब पिस रहा है, अमीर अमीर होता जा रहा है, गरीब गरीब होता जा रहा है, और जिस तरह से महंगाई की शरह बढ़ रही है, तो आप अपने आप को समझते हैं आप आज़ाद हैं, आपको किसी चीज़ का फ्रीडम तो है नहीं।
हाँ हाँ। ठीक है।
आप ना खुल के बोल सकते हैं, ना आप खुल के जी सकते हैं, और ना आप खुल के सांस ले रहे हैं। किस चीज़ की आज़ादी है, मुझे तो ये बताएं। पहली बात तो मैं इससे डिसएग्री करूँगा कि आप अगर आज़ादी का दिन मना रहे हैं तो पहले अपनी चीज़ों को ठीक करें, जब आप ठीक हो जाएं फिर आप आज़ादी मनाएं।
हाँ हाँ। ठीक है।
अभी हम आज़ाद नहीं हैं।
नहीं, देखें, आपका अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं ये नहीं कहता आप गलत हैं या सही हैं, लेकिन बात करने का मतलब ये एक डिस्कशन की जाती है आपका पॉइंट ऑफ व्यू लोगों तक पहुंचाने के लिए, पब्लिक का पॉइंट ऑफ व्यू। लेकिन आपने बोला हम आज़ाद नहीं हैं, आपने बोला आज़ादी का दिन इस तरीके से नहीं सेलिब्रेट करना चाहिए, पहले हमें अपने इश्यूज़ को सॉल्व करना चाहिए। इश्यूज़ तो हर कंट्री में है, तो ऐसे तो कोई कंट्री आज़ादी का दिन ना मनाए। india की अगर बात करें, वो तो बड़े धड़ल्ले से, वो तो अपना कंपेन चलाते हैं प्रॉपर, हर घर तिरंगा और इस तरीके से आज़ादी।
india के साथ तो आप अपने आप को कंपेयर ना ही करें। आप india की इंडस्ट्री देखें, india में आपकी गाड़ियाँ बन रही हैं, india में आपकी I T industry पूरी ऊपर चली गई है।
जी, वो तो बन रही, बिल्कुल
आपके यहाँ पे क्या है, आपके आपके जो हुक्मरान हैं उन्होंने आपको रोटी कपड़ा मकान, कोई हुक्मरान आ रहा है सबसे पहला नारा रोटी कपड़ा मकान, रोटी कपड़े मकान से निकल ही नहीं रहे, ठीक है।
ऐसा ही है।
india ने ईजाद कर दिया जी अपना तीसरा मिसाइल जो स्पेसशिप जा रहा है चांद पे, आपने क्या किया उसके जगह पे अपना एक बड़ा सा बाजा निकाल दिया जिसके ऊपर मेम बन रहे हैं, हम लोगों की ज़लालत हो रही है सोशल मीडिया के ऊपर।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। ठीक है, ऐसे ही है। ठीक है।
देखें आप india से तो कंपेयर कर नहीं सकते, तो अगर इस तरह की आज़ादी है, इस तरह देखिए मैं मैं कंप्लीट कर लूँ, अगर इस तरह की आज़ादी है तो फिर इस तरह की आज़ादी हमें नहीं चाहिए।
नहीं, कंपेयर नहीं, एग्जांपल दी मैंने। जी।
फिर आप हमें india से वापस मिला दें, एग्जैक्टली india से वापस मिला दें तो शायद एटलीस्ट हम लोग तरक्की याफ्ता तो होंगे ना यार।
अच्छा,
आपके हुक्मरान आपको कह रहे हैं आज़ाद आज़ादी कर रहे हैं, आज़ादी ज़रूरी कोई नहीं है, इससे बेहतर india बहुत आगे है।
ठीक है, ठीक है,
एटलीस्ट उनके हुक्मरान जैसे भी हैं, चोर हैं, चक्के हैं, लेकिन अपने मुल्क के लिए अच्छा सोच रहे हैं, अपनी आवाम को रिलीफ दे रहे हैं। महंगाई कहाँ नहीं है, महंगाई हर जगह पे है, लेकिन एक लेवल पे है, ठीक है, एक लेवल पे है, हर चीज़ को एक सिस्टमाइज चलाया जा रहा है।
ऐसे ही है। चेक एंड बैलेंस भी है।
यहाँ पे कोई सिस्टम नहीं है, यहाँ पे बनाना रिपब्लिक है जिसको बोलने तो दिया नहीं जाता, वो तो आपको पता है, आप भी नहीं खुल के बोल सकते, ठीक है।
हम्म हम्म ठीक है,
आप भी वही बात करेंगे जिससे आपका चैनल बंद ना हो जाए, ठीक है, वो बात नहीं करना।
हाँ हाँ नहीं, हम कोशिश करते हैं।
हाँ एग्जैक्टली
देखिए सोशल मीडिया पे आप देखें, अगर आप बोल सकते हैं तो मैं भी तो बोल सकता हूँ, लेकिन सोशल मीडिया पे आपको नहीं लगता आज काफ़ी हद तक जो उनसे हम खुल के बात कर रहे हैं, हमें हम कोशिश कर रहे हैं जो सोशल इश्यूज़ हैं, पाकिस्तान के इश्यूज़ हैं, उनके ऊपर बात की जाए। अगर आज हमने ये टॉपिक सेलेक्ट किया शायद उसका भी यही मकसद है, नहीं तो अदरवाइज हम भी आके जो दूसरा हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया कर रहा है आके कहते जी चौदह अगस्त है क्या कहेंगे, आज़ाद हैं, परचम ऐसे लहराएंगे। मैं भी यही बात करता, अगर मैंने ये टॉपिक सेलेक्ट किया तो उसकी यही रीज़न है कि हम बात करें, हम देखें क्या वजह है, क्यों नाराजगी है पाकिस्तान के।
सर। चलें चलें सर, पीछे पीछे एक I don't know कहाँ का मैगजीन था, यू एस का था, उस पर लिखा था Pakistan for sale, Pakistan for sale.
हाँ
Pakistan for sale क्यों लिखा था? आपका एयरपोर्ट गिरवी है, आपकी बंदरगाहें गिरवी हैं, ठीक है, आपकी जो ग्वादर पोर्ट है वो गिरवी है, आपकी मोटरवे गिरवी है, ठीक है, फिर आपकी कुछ बिल्डिंग्स हैं वो गिरवी पड़ी हुई हैं।
हम्म मोटरवे,
यार गिरवी से अगर आपने मुल्क चलाना है तो फिर आप आज़ाद नहीं हैं।
ठीक है
एक टाइम आएगा जब आप अपनी मर्ज़ी से ना दरिया यूज़ कर सकेंगे, ना हवाई हदूद यूज़ कर सकेंगे, और जो मर्ज़ी आप पे चढ़ जाएगा। तो इसका मतलब क्या है, आप आज़ाद नहीं हैं।
ठीक है, अभी तो ये भी बातें हो रही हैं।
आपको एक झंडा दिखाया जा रहा है कि आप आज़ाद हैं, आप आज़ाद हैं, आज़ादी आज़ादी मनाएं जी, पता नहीं चालीस करोड़ रुपए का आपने झंडा बना दिया है। अगर आप इस झंडे को बनाने के बजाय चालीस चालीस घरों को देख लेते कि यार पता नहीं किसी के घर में शादी नहीं हो रही, किसी की बेटी की, ठीक है, किसी को मसले मसाइल है, गरीब मर रहा है, खुदकुशियाँ कर रहा है, ठीक है, लोन ले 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 के लोग गुजारा कर रहे हैं, बिजली के बिल इतने आ रहे हैं, यार ये गरीब घर है, मेरा जानने वाले लोग हैं, उनके घर में एक पंखा है, एक लाइट है, उनका बिजली कितना बिल है पता है?
हाँ हाँ ठीक है, हाँ हाँ ओहो,
उनका बिल है बीस हज़ार रुपया।
एक पंखा और एक लाइट का बीस हजार।
Thank you for being here.
बहुत बहुत धन्यवाद।